सरकारी गेहूँ स्टॉक में गिरावट। दरअसल छह साल में पहली बार 100 लाख टन से नीचे पहुँचा भंडार। दरअसल सरकारी खाद्यान्न का भंडार खरीद और वितरण करने वाली संस्था भारतीय खाद्य निगम यानी एएफसीआई ने गेहूँ के स्टॉक में गिरावट दर्ज की है, जो 2018 के बाद पहली बार 100 लाख टन से नीचे गिरकर मार्च 2024 में सतानवे लाख टन पर पहुँच गया है। इसके चलते बाजार में उपलब्धता और कीमतों को लेकर चिंता बढ़ गई है। लेकिन कहा गया है कि ज़रूरत के हिसाब से एफसीआई के पास पर्याप्त गेहूँ मौजूद है, इसीलिए कीमतों पर कोई असर नहीं देखने को मिलेगा। एफसीआई के पास ज़रूरत के हिसाब से चार गुना अधिक चावल का भी भंडार मौजूद है। दरअसल एफसीआई के गेहूँ स्टॉक में गिरावट का कारण पिछले दो सालों से कम खरीद और कीमतों को कंट्रोल करने के लिए खुले बाजार में अनाज की खूब बिक्री बताई गई है। यह भी कहा गया है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एफसीआई के पास गेहूँ की पर्याप्त मात्रा उपलब्ध है। गेहूँ के स्टॉक में गिरावट के बावजूद मौजूदा स्तर बफर स्टॉक आवश्यकता से ऊपर है, जो अप्रैल के लिए चौहत्तर लाख छः हजार टन है। वहीं टीओआई की रिपोर्ट के अनुसार मौजूदा स्टॉक राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पर्याप्त है और बफर स्टैंडर्ड से अधिक है। दरअसल एक मार्च से शुरू होने वाले खरीद सीजन के साथ अधिकारियों को पिछले दो सालों की तुलना में खरीद में सुधार की उम्मीद है। वहीं सरकार ने गेहूँ की खरीद लगभग 320 लाख टन तक पहुँचने का अनुमान लगाया गया है। इससे केंद्र सरकार के लिए अनुकूल स्थिति बनेगी। सरकार ने बाजार में गेहूँ की उपलब्धता बढ़ाने और कीमतों को स्थिर करने के लिए जून 2023 से ही खुले बाजार में गेहूँ की बिक्री शुरू कर रखी है। वहीं एफसीआई ने फरवरी के अंत तक 60 लाख टन से अधिक गेहूँ की बिक्री की है। गेहूँ की सार्वजनिक खरीद शुरू होने के बाद से खुले बाजार में सरकारी गेहूँ की बिक्री रोक दी गई है। वहीं रबी फसलों की सरकारी खरीद 1 मार्च 2024 से शुरू कर दी गई है। देश भर में एफसीआई समेत अन्य सहकारी संस्थाओं के जरिए सरकार रबी फसलों की खरीद MSP दर पर कर रही है, लेकिन इन सब के बीच गेहूँ का स्टॉक लुढ़कता हुआ दिखाई दिया है। Bureau report, market times TV.